हलो अब्रिवन आज का वीडियो है फार्मसी काउंसल अफ इंडिया येस जो भी स्टूडेंट्स अभी 22 एं 23 में डी फार्मा या डिग्री कॉलेज में एडिमिशन लेने की सोच रहे हैं उनको कैसे अपने इंसित्यूट का स्टेटस चेक करना है कि वो किस जिस इंसित्यूट में जा रहे हैं उनको एफिलेशन मिला है या नहीं तो चलिए इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं सबसे वहले गूगल पर यह आपने लिखना टाइप करना है फार्मसी काउंसल ऑफ इंडिया और जैसी आप टाइप करेंगी ये स्क्रीन ओपन हो जाएगा और यह है इनकी ओफिशिल वेबसाइट pci.nic.in यहाँ पर आप देख रहे होंगे अप्रूट डिप्लोमा इंसिटूशन और डिग्री ये दोनों की लिस्ट इनों नहीं है पर मेंचन किया हुआ है अगर आपको उनकी साइट पर जाके चेक करना है तो आपने फार्मसी काउंसल ऑफ इंडि चेक करना है जैसे आपको डिप्लोमा में ऐडमिशन लेना है आपने इसमें और इनोंने जितनी भी लिस्ट दी है वो एल्फबेटिकली दी हुई है तो आप अपने इन्सिट्यूट को चेक कर सकते हैं कि इनको अफिलीशन मिला है या नहीं मिला है देखे इंडेको पूरी को recognize करने के लिए कि हाँ जैसे PCI 35 only आदर्श College of Pharmacy का होगा जो कि आदरप्रदेश का है तो इसमें आपने status कैसे चेक करना है यहां देखना है approval up to academic session जैसे first जो number पर आ रहा है उनको affiliation जो मिला है D Pharma course is already approved up to 22 and 23 academic session for 60 admission that means यह इनको approval मिल चुका है और examining authority इनकी कौन सी है state board of technical education and training आदरप्रदेश तो make sure जहां से भी आप D Pharma या B Pharma कर रहे हैं उनके पास एक तो PCI का approval होना चाहिए और जो भी examining authority है concerned state की उनका affiliation होना कंपल सरी है तो दो चीजें उनसे जरूर पूछना current session का उनका approval या extension और examining authority का extension उनके पास होना चाहिए तो यह process जानने के लिए कि कैसे check करना है कौन सो college approved है या नहीं यह diploma की list है ऐसी आप degree में जाके degree की list भी check कर सकते हैं अगर कोई B Pharma करने की सोच रहा है तो देखिए हैं यहापे 126 pages है जिसमें आप state wise जाके अपने college का status check कर सकते हैं और PCI नहीं हाँ पर एक एक चीज लिखी वी अगर उनको approval नहीं भी मिला होगा उनकी अलग से list होगी लेकिन आपको तो अभी admission लेना है तो अगर आपको check करना है आपका institute approved है या नहीं उनको extension yearly basis पे मिल रहा है या नहीं कितना admission है वो यहाँ से आप check कर सकते हैं तो चलिए मिलते आपसे next video में थैंक यू